हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो माई चैनल अगर तो मेरी चैनल पर नहीं तो मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए आज की जो मैं रेसिपी लेकर के आई हूँ यह बहुत ही चटपटी सी एक इमली की चटनी है जो बिल्कुल बजार की तरह है आप इसको समोसे के साथ खा सकते हैं दही वड़े के साथ खा सकते हैं या फिर आप चाट के साथ भी इसको खा सकते हैं और यह बनाने में भी बहुत ही ज्यादा easy है so let's get started so friends इसके मापको ingredients बता देती हूं यह एक कटोरी jaggery यह एक कटोरी इंबली यह साथ से आठ खजूर जिसको हम dates बोलते हैं और यह अध्रक अब हम इंबली डेट्स और अध्रक को गरम पानी में एक घंटे के लिए रख देंगे यह देखिए अब हम गरम पानी में इंबली को डाल रहे हैं हम डेट्स डालेंगे अध्रक डाल रहे हैं हम अब हम इसको एक घंटा गरम पानी में ऐसे ही रहने देंगे यह देखिए मैंने इंबली खजूर और अध्रक को गरम पानी में दो घंटे के लिए भिगो के रखा था फिर मैंने इंबली और खजूर के बीज को निकाल कर आप मैं इसको ग्राइंड जार में डाल के ग्राइंड करूंगे अब देखिए मैंने गैस पे पहले से तेल रख दिया था यह गरम हो गया है अब मैं यह जीरा और अजवैन को पहले इसमें डाल दूँगे यह हींगे यह मैं हींगी इसमें डाल दूँगे अब मैं इसको अथ्र से खिलाऊंगे अब यह देखिए मैंने आपको बताया था कि मैंने इसको ग्राइंड किया है यह देखिए यह सारा ग्राइंड किया हूँ यह मिक्स्चर है अब मैं यह इसमें डालेंगी यह देखिए और मैं इसको थोड़ा मेडियम लगके अब इसको थोड़ा थोड़ा हिलाती जाऊंगे इसको अच्छे से पहले वाइल होने देंगे यह देखिए इसको अच्छे से पहले वाइल होने देंगे साथ में हमने इसको हिलाते भी रहने है अब यह देखिए अब यह देखिए योग बनना शुरू हो गए यह देखिए यह देखिए अबनना शुरू हो गया है यह मैंने जैगरी को पहले से ही पानी में भीगो के रखा था अब मैं यह भी इसमें डाल दूंगे इसको मैं अच्छे से हिला लूँगे इसको मैं फिर पांट मिनिट के लिए पकाएंगे अब यह देखिए जैगरी गोड़ होता है हम उसको गोड़ी भी पोलता है हम इसमें डाल के इसको पका दीए यह देखिए अब यह कूप अच्छे से उबल रहा है अब हम इसमें बाकी मसाले भी डाल देखते हैं अब यह देखिए हम इसमें सारे मसाले डाल रहे हूं यह है काला न नमक है स्वाद अनुसार यह गरम मसाला यह लाल मिर्च यह भी स्वाद अनुसार यह चीनी है अभी जीनी ने मैं आधी कटोरी डाल लिये इसको मैं हिलारी हो अब मैं इसको से हिला रही हूं अब मैं इसमें जीरा पोड़र डाल रही हूं अब इसको अच्छे से हिलाने इसको थोड़ा घणा होने तक हम इसको पकने देते हैं ये देखिए ये पकना भी स्टार्ट हो रहे हैं देखिए ये पक रही है अभी हम मैंने इसको थोड़ा और पकाना है यह देखिए अब यह गाड़ी हो गई है यह देखिए अगर यह कडशी के साथ चिपकना शुरू हो जाए तो इसकी कंसिस्टेंसी जो है बहुत अच्छी होती है यह देखिए अब मैं इसके बीच में किश्मिश यह देखिए और वाटर मैलन सीट्स डालूँगी और इस पर अच्छे से लालूँगी यह देखिए अब है हमारी इंबली और खजोर की चट्मी जो है यह तयार है यह देखिए अब हम फ्लेम को बन कर जाते हैं और इसको 5-7 मिनट के लिए ठंडा होने लेंगे फिर हमारी चट्मी तयार है आप इसको जरूर बनाएं और जब बना लेंगे खाके मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पे जरूर बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए अप तो इसको लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ये खरोची लाइक पर बोच्छु फवार गुट टाय।